नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। महाराष्ट्र में जो ड्रामा चल रहा है, शिवसेना में जो बगावत हुई है, EknathShinde अपने विधायकों को लेकर गुवाहाटी पहुंच गए हैं और इधर UddhavThackeray ने कहा है कि अगर उनके विधायक चाहते हैं तो वो इस्तीफा दे देंगे। उन्होंने सरकारी आवास जो मुख्यमंत्री का है वो कल रात छोड़ दिया और अपने मातोश्री में वापस लौट गए, लेकिन उन्होंने अभी तक मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा नहीं दिया है। उनका कहना है कि शरद पवार के सुझाव पर वो मुख्यमंत्री बने थे और अगर अब कोई शिवसैनिक मुख्यमंत्री बनता है तो उनको खुशी होगी। ये सब बातों का अब कोई मतलब नहीं रह गया है। बात ये नहीं है कि शिवसेना में टूट हो गई, बात इसकी नहीं है कि UddhavThackeray की सरकार जा रही है, बात इसकी नहीं है कि एक नई सरकार बनेगी जो संभवतः भाजपा के देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व में बनेगी। बात असल दर-, दरअसल ये है कि पिछले 75 साल में आज़ादी के बाद से अब तक ये पहली सरकार है जिसको गिराने वाले ये कह रहे हैं कि वो हिंदुत्व के रास्ते पर चलना चाहते हैं। पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई राजनीतिक धड़ा ये हिंदुत्व के नाम पर सरकार गिराने, नई सरकार बनाने और चुनाव में जाने तक के लिए तैयार है। पहली बार हो रहा है कि हिंदुत्व का मुद्दा राजनीति के केंद्र में है, गवर्नमेंट फॉर्मेशन के केंद्र में है, सरकार गिराने के केंद्र में है। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि बदलाव किस तरह का हो रहा है, किस ओर जो है वो राजनीति जा रही है। अभी कल ही भारतीय जनता पार्टी ने अपने राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार की घोषणा की। द्रौपदी मुर्मू को उन्होंने, जो संथाल, अ, समाज से आती हैं, आदिवासी समाज से आती हैं, उनको राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित किया है। और पहला काम कल उन्होंने क्या किया, उन्होंने शिव मंदिर में सेवा की, झाड़ू लगाया। उसके बाद से सन्नाटा है जो, अ, लेफ्ट लिबरल, अ, इकोसिस्टम है उसमें। इनको समझ में नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है, इनको समझ में नहीं आ रहा है कि देश में जो बदलाव हो रहा है वो किस दिशा में जा रहा है, इनको समझ में नहीं आ रहा है कि देश की राजनीति किस तरह से बदल रही है। शिवसेना के में जो टूट हुई है वो इस बात को लेकर हो रही है कि हमने जब चुनाव लड़ा था 2019 में, 2019 में विधानसभा का, तो अलायंस में लड़ा था बीजेपी के साथ। हमको जो मैंडेट मिला था बीजेपी और शिवसेना के गठबंधन को मिला था।
धोखा हुआ बीजेपी के साथ, हमने धोखा दिया बीजेपी को और धोखा देकर हमने हिंदुत्व को धोखा दिया, हमने धोखा देकर सेकुलरिज्म को अपनाया, उस सेकुलरिज्म को, सेकुलरिज्म की उस परिभाषा को अपनाया जिसको बाल ठाकरे ने कभी स्वीकार नहीं किया, जि, जिसको शिवसेना की जो नींव पड़ी उसके बाद से आज तक उस पार्टी ने कभी स्वीकार नहीं किया। UddhavThackeray उस सब को छोड़कर अप, अप, अपनी जो सांस्कृतिक राजनीति की विरासत थी उसको छोड़कर कांग्रेस और एनसीपी के साथ चले गए, जिनके लिए हिंदुत्व एक बुरी चीज़ है, जिनके लिए हिंदुत्व के साथ जाने का मतलब आप पिछड़े हैं, आप सांप्रदायिक हैं, आप प्रगति के विरोधी हैं। ऐसी, ऐसे दलों के साथ, ऐसी राजनीतिक शक्तियों के साथ UddhavThackeray का जाना शिव सैनिकों को ये रास नहीं आया। EknathShinde ने राज्यपाल को जो पत्र लिखा है उसकी प्रति उन्होंने डिप्टी स्पीकर को भी भेजी है। उसमें जो बातें लिखी हैं बहुत स्पष्ट रूप से, मुझे नहीं लगता कि किसी दल में टूट के समय या किसी सरकार के गिरने के समय, नई सरकार बनने के समय इस तरह की बात कही गई होगी कि हम उस रास्ते से भटक गए हैं। दूसरी बात जो उस चिट्ठी में है कि ये बहुत ही भ्रष्ट सरकार है, भ्रष्टाचार में डूबी हुई थी। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि ये सेकुलरिज्म के नाम पर वो सरकार बनी क्यों थी? बीजेपी को रोकने के लिए। क्यों बनी थी? क्योंकि बीजेपी को सत्ता में आने नहीं देना है। मैंडेट मिलने के बाद आज जो लोग शोर मचा रहे हैं, जो इस ये मुद्दा उठा रहे हैं कि फिर मैंडेट का क्या मतलब रह गया, उनको भूल गया था 2019 में कि मैंडेट किसको मिला था। मैंडेट मिला था भाजपा शिवसेना गठबंधन को। अब शरद पवार जो इस सरकार के आर्किटेक्ट थे, इस सरकार के जनक थे, जो बाहर से इस सरकार को चला रहे थे, उनकी नाराज़गी ये नहीं है कि शिवसेना में के विधायक नाराज़ थे, उनका काम नहीं हो रहा था। जिस तरह से पूरी सरकार पर एनसीपी का कब्जा था, वित्त मंत्रालय उनके पास है, गृह मंत्रालय उनके पास है, और दोनों को देखिए, वित्त मंत्रालय से मैंने एक वीडियो में आपको बताया था किस तरह से जो विभाग एनसीपी के मंत्रियों के पास है, मैक्सिमम बजट उनके पास गया है। तो EknathShinde ने जो लिखा है उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि भाई हम जब फील्ड में जाते हैं, हम जब लोगों से मिलने जाते हैं तो लोग शिकायत करते हैं कि उनका काम नहीं हो रहा है, उनकी सुनवाई नहीं होती। मंत्रियों की सुनवाई, शिवसेना के कोटे के जो मंत्री हैं उनकी सरकार में नहीं सुनी जाती, विधायकों की नहीं सुनी जाती। तो हमसे लोग पूछते हैं कि हमने तो आपको मैंडेट दिया था, वोट दिया था बीजेपी के साथ सरकार बनाने के लिए, आप कैसे कांग्रेस और एनसीपी के साथ चले गए? कांग्रेस एनसीपी के साथ कोई शिवसैनिक कैसे जा सकता है? ये सारे सवाल लगातार पिछले ढाई साल से जो आम लोग हैं, जो आम शिवसैनिक हैं, जो शिवसेना के समर्थक हैं, जो सपोर्टर हैं, जो वोटर हैं, वो इन नेताओं से पूछ रहे थे। तो शिवसेना में EknathShinde की इस बगावत को केवल सत्ता का संघर्ष मत देखिए, इसमें सिद्धांत देखिए, इसमें सनातन धर्म की पुनर्स्थापना का जो माहौल बन रहा है देश में उसको देखिए। जिस तरह का बदलाव पिछले आठ साल में देश की राजनीति में हुआ है, जिस तरह की सांस्कृतिक चेतना आई है लोगों में, वो बदलाव का कारण है। ये जो शिवसेना के विधायक बागी हुए हैं, और मुझे लगता है कि दो तीन को छोड़कर शायद ही कोई बचेगा UddhavThackeray के साथ अगले दो तीन दिन में। जिस तरह से लगातार विधायक गुवाहाटी पहुंच रहे हैं, कल भी तीन विधायक पहुंचे हैं, इससे लग रहा है कि शिवसेना अब UddhavThackeray के नेतृत्व में नहीं, EknathShinde के नेतृत्व में चलेगी। EknathShinde पर भारतीय जनता पार्टी की 2019 से पहले ही नज़र थी। EknathShinde देवेंद्र फडणवीस के बहुत करीबी माने जाते हैं, दोनों में एक, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। EknathShinde बाला साहब ठाकरे और आनंद दिघे की परंपरा के नेता हैं। वो अपने जो विचारधारा है, हिंदुत्व की विचारधारा, उससे डिगने वालों में नहीं है। तो ढाई साल से बेचैनी में गुजार रहे थे समय, ढाई साल से कोशिश कर रहे थे लगातार कि UddhavThackeray को समझ में आया कि उन्होंने गलती की है, वो गलती को सुधार लें। उनकी मांग एक ही थी कि हमको जो मैंडेट मिला था बीजेपी के साथ सरकार बनाने का, उसी के अनुसार हमारी राजनीति होनी चाहिए। लेकिन UddhavThackeray को लग रहा था कि ये सब बकवास है, ये इन, ए, ए, अब, अब, अब किसी और की सुनने की ज़रूरत नहीं है, मैं मुख्यमंत्री बन गया हूँ, शरद पवार मेरे साथ हैं, कांग्रेस मेरा समर्थन कर रही है, सोनिया गांधी साथ हैं, फिर शिवसेना में अगर कुछ लोग सवाल उठा रहे हैं तो उनको सुनने की ज़रूरत क्या है। अब आप देखिए कि इस पूरे घटनाक्रम में, राजनीतिक घटनाक्रम को बाकी लोग किस तरह से देख रहे हैं। महाराष्ट्र में सरकार गिर रही है, इस, जिस सरकार में कांग्रेस पार्टी शामिल है, लेकिन कांग्रेस पार्टी का हाई कमान अपनी राज्य इकाई को क्या कह रहा है? कह रहा है कि राहुल गांधी से ईडी पूछताछ कर रहा है, इसलिए प्रदर्शन करो, इसलिए आंदोलन करो। ए, सोशल मीडिया पे मैं देख रहा था, एक, एक किसी ने डाला था कि आग लगी बस्ती में, कांग्रेस अपनी मस्ती में। तो कांग्रेस का वही हाल है। कांग्रेस पूरी तरह से एक दिशाहीन और विचार शून्य पार्टी हो गई है। लेकिन आप देखिए कि इस सरकार के जो आर्किटेक्ट थे, जिन्होंने सरकार ये बनवाई, शरद पवार, उनको इस बात पर कोई एतराज़ नहीं है कि मुद्दा क्या बन रहा है। उनको इस बात से कोई मतलब नहीं है कि राजनीति किस दिशा में जा रही है। उनको चिंता इस बात की है, नाराज़गी इस बात की है कि होम मिनिस्ट्री हमारे पास थी, होम डिपार्टमेंट था हमारे पास, इसके बावजूद कैसे इंटेलिजेंस वालों को पता नहीं लगा कि इतनी बड़ी संख्या में शिवसेना के विधायक मुंबई छोड़कर चले गए, महाराष्ट्र छोड़कर चले गए। तो उनकी नाराज़गी अपने गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल पर है। उनसे पूछा कि भाई कैसे हो गया, आपको पता क्यों नहीं चला?
जो लोग रोज़ आरोप लगाते हैं कि मोदी सरकार जासूसी कराती है, वो उन, वो अपने मंत्री को इस बात के लिए डांट रहे हैं कि शिवसेना के विधायकों पर नज़र क्यों नहीं रखी, उनकी गतिविधियों पर नज़र क्यों नहीं रखी। सार्वजनिक रूप से बोल नहीं सकते, लेकिन मतलब ये था कि उनकी फ़ोन टैपिंग हो रही थी या नहीं हो रही थी, हो रही थी तो कौन सुन रहा था, उसका नतीजा क्या हुआ। तो ये ये जो आडंबर है सेकुलरिज्म और डेमोक्रेसी का, वो जो एक मॉडल पिछले पचहत्तर साल में बनाया गया था, वो भरभरा कर ढह रहा है। अब जो मॉडल बन रहा है उसका आधार वैचारिक है। आप उस विचारधारा के विरोधी हो सकते हैं, उस विचारधारा के आलोचक हो सकते हैं, उस विचारधारा पर आप कभी न चले ये ऐसा भी मानने वाले हो सकते हैं, लेकिन आपको ये स्वीकार करने करना पड़ेगा कि बदलाव हो रहा है, देश बदल रहा है, लोगों में चेतना आ रही है अपनी संस्कृति के प्रति, अपने सनातन धर्म के प्रति, और किसी समाज के प्रति वैमनस्य का भाव नहीं है। भाव ये है कि हम जो हैं वो हमको पता होना चाहिए। हम भूल गए थे इतने सालों में कि हम हैं क्या। हजार साल की गुलामी ने हमको अपनी राष्ट्रीय चेतना से एक तरह से विमुक्त कर दिया था। हम राष्ट्रीय चेतना से कट गए थे पूरी तरह से। अब उससे फिर जुड़ाव की ओर बढ़ रहे हैं। सरकार जो कदम उठा रही है, समाज में जो बदलाव हो रहा है, लोगों की सोच में जो बदलाव आ रहा है, वो सब एक ही दिशा में इशारा कर रहे हैं कि भारत बदल रहा है और भारत की ताकत बदल रही है, दुनिया में भारत की हैसियत बदल रही है। जिस तरह से भारत का सम्मान दुनिया भर में बढ़ रहा है, जिस तरह से भारत की ताकत बढ़ रही है दुनिया भर में, जिस तरह से दुनिया के सारे देश भारत से संबंध प्रगाढ़ करना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, भारत के साथ व्यापार करना चाहते हैं, ये सब इस बात का परिचायक है कि भारत ने अंतर्राष्ट्रीय जगत में अपनी एक नई पहचान बनाई है और वो नई पहचान पुरानी से जुड़ती है। पुरानी मतलब हमारी जो सनातन संस्कृति है। जब हम संस्कृति के धरातल पर मजबूती से खड़े हो, होते हैं, हजारों साल पुरानी संस्कृति, हजार साल की गुलामी भी उसे ख़त्म नहीं कर पाई। जब वो हमारा सबसे मजबूत पक्ष है, वो हमारा हमारी ताकत है, उस ताकत को जब हमने पहचानना शुरू किया तो दुनिया का हमारे प्रति नज़रिया भी बदलने लगा। अब महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में सवाल उठ रहा है कि UddhavThackeray ने धमकी दी है कि वो इन विधायकों को जो EknathShinde के साथ हैं उनकी सदस्यता रद्द कर सकते हैं। जो संवैधानिक व्यवस्था है उसमें UddhavThackeray ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते, बल्कि EknathShinde जो विधायक UddhavThackeray के साथ हैं उनकी सदस्यता रद्द करने की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं, क्योंकि विधायक दल के वो नेता हैं, बहुमत उनके साथ है। उन्होंने सचेतक बदल दिया, विप जो होता है विधानसभा में पार्टी का उसको बदल दिया है, वही विप जारी कर सकता है। UddhavThackeray ने जो कल पाँच बजे बैठक बुलाई थी शाम को और उसके लिए विप जारी करने की बात कही थी, एक बात बहुत अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए UddhavThackeray, उनके साथियों, कांग्रेस और एनसीपी के नेताओं को, कि जो संवैधानिक व्यवस्था है, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि पार्टी का व्हिप केवल सदन के अंदर लागू होता है। इसीलिए राज्यसभा चुनाव, राष्ट्रपति चुनाव में अगर पार्टी व्हिप जारी करती है और उसका उल्लंघन करते हैं विधायक या सांसद, तो उनके खिलाफ उनकी सदस्यता रद्द करने की कार्रवाई नहीं हो सकती। तो इसलिए सदन से बाहर जारी की गई व्हिप का कोई मतलब नहीं है और अब UddhavThackeray को पता है कि वो अल्पमत में है। दूसरी धमकी ये दी जा रही है कि विधानसभा भंग कर सकते हैं। ये संजय राउत ने कहा कि ये भी हो सकता है। विधानसभा भंग करने का अधिकार संविधान ने केवल और केवल राज्यपाल को दिया है। राज्यपाल ही तय कर सकता है कि विधानसभा भंग होगी कि नहीं, उसकी उसकी परिस्थिति है कि नहीं। UddhavThackeray अब वो ताकत खो चुके हैं, वो रिकमेंड करने की भी ताकत खो चुके हैं क्योंकि वो अल्पमत में हैं। तो UddhavThackeray सारी कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने EknathShinde को प्रस्ताव दे दिया कि हम, जो उनसे फ़ोन पर बातचीत हुई कि मुंबई आकर बातचीत कीजिए, हम मुख्यमंत्री बनाने को भी तैयार हैं, जो पद चाहिए ले लीजिए। वो इस सरकार बचाने के लिए नहीं कर रहे हैं सब, वो कर रहे हैं ये सब पार्टी को बचाने के लिए। तो सरकार तो जा ही रही है, लगभग गई ही समझिए, पार्टी भी बचेगी कि नहीं ये कहना मुश्किल है। तो महाराष्ट्र का पूरा घटनाक्रम देश की राजनीति और राजनेताओं के लिए एक सबक है कि समय है, जाग जाओ। भारतीय संस्कृति का पुनर्जागरण हो रहा है। उस संस्कृति से खिलवाड़ करोगे, उससे टकराओगे तो वही हाल होगा जो UddhavThackeray का हुआ। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।